Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Sunday Tech Masala के एक और बहुत ही फ्रेश, कमाल, शानदार, जबरदस्त, एकदम मसालेदार एपिसोड में, जहां दोस्तों देने वाला हूं आपके सवालों के जवाब जो आपने पूछे Twitter के ऊपर लगाया था हैशटैग BoloGuruji। सवाल बड़े ही शानदार से हैं, मिलेंगे बहुत ही कमाल के जवाब। तो ऐसे में जल्दी से आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यार हर बार की तरह मतलब इस बार भी सवाल बहुत ज़्यादा हो गए और ऐसे में जवाब देने का समय काफ़ी कम कम सा होता है, लेकिन ऐसे में कोशिश की है कि जितने ज़्यादा हो सके उतने सवालों को मैं पिक कर लूँ, जवाब दे दूँ। दोस्तों ऐसे में जल्दी से बढ़ते हैं आगे। मेरी तरफ से माफ़ी अगर मैं आपके सवाल का जवाब ना दे पाऊँ, और आपकी तरफ से चाहिए मेरे को इस वीडियो पे एक ज़ोरदार सा लाइक और बस चैनल को Subscribe आप करके ऐसे ही साथ जुड़े रहिए। बात दोस्तों करते हैं पहले सवाल की, पूछा है मयंक ने, बोलते हैं गौरव भैया अगला एक्सक्लूसिव कॉन्टेंट कब तक आएगा, एक्सक्लूसिव guruji. गौरव भैया प्लीज़ जो पहले टीजी चैनल वाली ऑफिशियल ब्लू टी शर्ट थी वो पहन के कुछ अपकमिंग वीडियोस बनाओ। Dubai घूमना है आपके साथ लाइफ में कभी। Love from Nawalgarh Rajasthan. Love you too Mayank, love you to all TG family के लिए मेरा ढेर सारा प्यार। जहां तक बात है एक्सक्लूसिव वीडियोस की, तो भैया बहुत सारी, मतलब बहुत सारी कमाल एक्सक्लूसिव वीडियोस आपके लिए आने वाली है बहुत जल्दी आप ही अपने चैनल Technical Guruji में। मतलब आप खुद जानते हैं कि यार हिंदुस्तान में अगर हम बात करें पहली बार कुछ स्पेशल Unboxing की या स्पेशल टीजर या किसी और टाइप के कंटेंट की, तो वो आपको आप ही अपने चैनल टीजी पे देखने को मिलता है। जहां तक बात है ब्लू टी शर्ट की, तो यार थोड़ा सा साइज अभी मिसमैच हुआ हुआ है, तो अभी थोड़ा मौका मिल जाए तो दोबारा से शायद आपको वही ब्लू टी शर्ट के अंदर वीडियोस मिलेंगी, और अगर मौका रहा तो Dubai भी हम ज़रूर साथ में कभी घूम लेंगे। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे भुवनेश शर्मा ने, बोलते हैं guruji any information about Redmi Note 10 series and K30 Pro in India and Samsung M51 launch date, love from Rajasthan. Love you too Bhuvnesh. यार देखो Redmi Note 10 सीरीज के बारे में कोई आइडिया नहीं है, बिकॉज अभी तो Note 9 का ही परिवार चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है। मतलब Note 9 Pro, Pro Max, फिर Note 9, फिर Note 9 Prime, फिर 9C, 9, 9A, पता नहीं मतलब क्या क्या। तो देखते हैं एग्जैक्टली कि Redmi Note 10 सीरीज कब आती है। K30 Pro का भी यार फिलहाल कोई आइडिया नहीं है, पता नहीं कब तक आएगा। जहां तक बात है M51 की, तो लॉन्च डेट तो मैं अभी आपके साथ में Share नहीं कर पाऊंगा, लेकिन ये लो, तो ये है Samsung Galaxy M51, ठीक है। <laughs> तो ये M51 है मेरे हाथ में फिलहाल, और अभी इसका वीडियो आपको बहुत जल्दी खैर मिलेगा ही, और काफ़ी इंटरेस्टिंग फ़ोन है। अब लॉन्च कब होगा ये मैं उसी वीडियो में बता दूंगा, अगेन एक्सक्लूसिव तरीके से, जैसा हम बोलते हैं सबसे पहले आप ही के अपने चैनल Technical Guruji पे। यहाँ पे अगला सवाल पूछा है ऋषभ ने, ऋषभ बोलते हैं कि guruji एक महीने से मेरा सवाल क्यों नहीं लिया? अरे भाई माफी अगर नहीं ले पाया हूं तो। बोलते हैं कि मेरे फ्रेंड को न्यू फोन लेना है, बजट ट्वेंटी के, रिक्वायरमेंट है good camera and display and SoC जो गर्म ना हो, क्या गैलेक्सी नोट टेन सीरीज में भी वायरलेस डेस्क का फीचर मिलेगा अपडेट से? आपसे फोन पे बात कब होगी? ऋषभ फोन पे बात जल्दी होगी। जहां तक हम बात करते हैं वायरलेस डेस्क के फीचर की, तो यार नोट टेन सीरीज का भी मैं कंफर्म नहीं कर सकता हूँ बिकॉज मैं नोट टेन जो है वो इतना एक्टिवली देख नहीं पाया। लेकिन हाँ, जो मेरा एस ट्वेंटी अल्ट्रा है, मेरे को भी उसमें रिसेंटली एक अपडेट आया जहां पे उस अपडेट के बाद में वायरलेस डेस्क का फीचर एस ट्वेंटी अल्ट्रा में तो आ चुका है, तो क्या पता नोट टेन के अंदर भी आ जाए या क्या पता ना आए, उसको लेके मेरे को फिलहाल खैर कोई क्लैरिटी नहीं है। जहां तक बात है बीस हज़ार के अराउंड अगर कोई फोन लेना है तो थोड़ा सब्र करो, बहुत शानदार शानदार फोन्स जरूर मिलेंगे जो आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करेंगे। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे करणदीप सिंह ने, बोलते हैं कि आपने पहले रुकने को कहा था, अब M51 में सेवन थर्टी जी के साथ ड्यूअल सेल्फी होगी एंड सात हज़ार एम एच की बैटरी। ड्यूअल सेल्फी कहाँ होगी यार? सैमसंग ने जो ऑफिशियल टीजर भी दिखाया है उसमें इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले मिल रहा है यार, ड्यूअल सेल्फी तो नहीं होगी उसमें। फिर बोलते हैं कि ओप्पो एफ सेवनटीन के बारे में कुछ बताओ प्लीज, सिक्स कैमरा। यार Oppo F seventeen pro I think तीन तारीख को लॉन्च हो रहा है एफ सेवनटीन के साथ में, तो आपको तब उसकी मिल जाएगी Unboxing. छः छः कैमराज हैं और बाकी जो भी डिटेल्स हैं, क्या कीमत वगैरह है, वो सब कुछ आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। थोड़ा सा वेट करो, दो चार दिन की बात है। फिर बोलते हैं अंडर ट्वेंटी फाइव के बेस्ट फ्यूचर स्मार्टफोन प्लीज। अच्छा जी, हम्म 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 अगेन थोड़ा सब्र कर लो बस, थोड़ा सा, ये एक पाँच दस पंद्रह बीस दिन निकल जाने दो, तब आपको शायद बेहतर क्लैरिटी मिल जाएगी, सभी ऑप्शंस जब आपकी आंखों के सामने होंगे। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे अमृत ने, भैया रैपिड फायर लेके आ गए हैं। पहला बोलते हैं Twitter एडिट बटन और नो वर्ड्स लिमिट फीचर। यार एडिट बटन, मेरे को ना वर्ड्स लिमिट से कोई परेशानी है। एडिट के अंदर भी मतलब बस क्या है, कभी कभार कुछ वो ऑटो करेक्ट वगैरह हो जाता है, कुछ कुछ अगर कुछ अगर हो गया एरर तो उसको आप जल्दी से ठीक कर पाओ, तो यार वो लगता है कभी कभी कि हाँ मतलब एटलीस्ट इतना तो होना चाहिए ना। फिर बोलते हैं कार कलेक्शन या फिर फ़ोन कलेक्शन। हम्म, दिखाने के लिए फ़ोन कलेक्शन, रखने के लिए कार कलेक्शन। <laughs> फिर बोलते हैं स्कूल या फिर कॉलेज। कुछ भी यार एक ही बात है, मैं स्कूल प्रेफर करूंगा। वन यू आई या फिर oxygen O S, one U I. Gaming PC या फिर P S five. Gaming PC तो है ऑलरेडी, पी एस फाइव भी है नहीं मेरे पास में, तो पी एस फाइव। <laughs> मार्स या फिर मून, जहां पे इंटरनेट की स्पीड तेज मिल जाए। फिर बोलते हैं वन प्लस या फिर एसोस। एसोस, लेकिन एसोस कुछ फ़ोन और लॉन्च करे यार, तब और ज़्यादा मज़ा आएगा। लव यू guruji बोलते हैं, आपसे बात कब होगी, क्या मैं आपका एक्टिव सब्सक्राइबर हूँ? अरे भाई आप सभी जो टीजी फैमिली मेंबर्स हो, आप सभी एक्टिव सब्सक्राइबर्स हो, जो आप वीडियोस को लगातार देखते हो, सारी चीज़ें आप नोटिस करते हो, आपको एक चीज़ का पता रहता है, तो आप खुद जानते हो कि क्या आप एक एक्टिव सब्सक्राइबर हो या नहीं। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे विवेक गोस्वामी ने, बोलते हैं कि इस बार आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आईफोन ट्वेल्व सीरीज से, और आप गैलेक्सी Z Fold 2 कितने दिनों से यूज़ कर रहे हो, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
यार आईफोन 12 सीरीज से एक्सपेक्टेशन तो है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है, बिकॉज ये ना एक इंक्रीमेंटल अपडेट होगा अगर हम कंपेयर करते हैं आईफोन 11, 11 प्रो वगैरह के कंपैरिजन में, बिकॉज मोर और लेस चीज़ें काफ़ी सेम होंगी। हाँ, डिज़ाइन वगैरह कुछ चेंज होगा ऑफकोर्स, और ज़्यादा तेज ये फ़ोन हो जाएंगे, कुछ कुछ इंप्रूवमेंट्स कैमरा के अंदर मिलेंगे, लेकिन ऐसा कुछ ना नया रिवोल्यूशनरी अभी नहीं होगा, वो शायद अगले साल होगा। तो अभी के लिए लेट्स सी कि क्या एप्पल ऑफर करता है। जहाँ तक बात है गैलेक्सी Z Fold 2 की, तो फिलहाल मैं अभी उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता हूँ, तो इंतज़ार करना पड़ेगा। दो दिन की बात है, दो दिन के लिए सब्र कर लो भाई। <laughs> अगला सवाल है यहाँ पे रमन ज्योति का, बोलते हैं गौरव भाई जब हमें ज़रूरत है स्पॉन्सरशिप की तो कोई देता नहीं, और जब हमें ज़रूरत ना हो तो ये आगे पीछे घूमते हैं। At my stage they don't even look at our request, and at your stage आप देख ही रहे हो कि भाई सब आगे पीछे घूमते हैं, why they don't help at the time we need. Raman भाई क्या करें, दुनिया की यही रीत है, कभी हार तो कभी जीत है भाई। मतलब ये ऐसे होता है यार हमेशा ही। देखो जब कोई भी, अगर हम बात करें सोशल मीडिया पे, जब कोई ग्रोइंग स्टेज में होता है, इनिशियल लेवल्स पे होता है, तो उस टाइम पे इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पाती हैं। एंड जब एक बार आप एस्टैब्लिश हो जाते हो, जब हो सकता है लोग आपको ज़्यादा तरीके से जान जाते हैं या फॉलो करना स्टार्ट करते हैं, तो उसके बाद में अपॉर्चुनिटीज़ भी और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और मैं तो डेफिनेटली यार बहुत परेशान हो जाता हूँ बहुत बार कि मतलब ईमेल्स आते हैं ऐसे ऐसे, एक तो रैंडम ना ये जो ट्रेडिंग वाली ऐप्स नहीं है ये फेक, मतलब पता नहीं कितने लोग उनका कर देते हैं, लोन ले लो, ये कर लो, वो कर लो, मतलब इतना गुस्सा आता है ना, ये ईमेल्स करते हैं और बाद में बोलते हैं कि इतना कमीशन मिल जाएगा, इतना रेफरल पे मिल जाएगा, इतना पैसे ले लो, इतना वीडियो। मैं कई बार तो मन करता है कि उनका स्क्रीनशॉट लेके पब्लिक कर दूं मैं, लेकिन मतलब गुस्सा भी आता है यार। तो हो सकता है आपको भी अगर आज ये सब ऑफर्स आए तो आपको ये ऑफर्स आने के बावजूद भी लगे कि यार नहीं मुझे ये सब करना है। तो ऐसा नहीं है कि स्पॉन्सरशिप जो है वो आना अच्छी बात ही होती है, डिपेंड करता है कि आपको कौन सी कंपनी के साथ में एसोसिएट करने का मौका मिल रहा है या फिर कौन सा वो प्रोडक्ट है। कई बार मेरे को आते हैं ऐसे रैंडम से टेढ़े मेढ़े आइटम्स के लिए ईमेल्स, और मतलब मैं खोलता भी नहीं हूँ उन ईमेल्स को, मतलब मैं वो सब्जेक्ट देख के समझ जाता हूँ, मैं आगे सीधा बढ़ जाता हूँ। तो ऐसे में चिंता मत करो, आप आगे ग्रो करो, अपने आप को एस्टैब्लिश करने की कोशिश करो, और उसके बाद में डेफिनेटली आपको भी बहुत सारे बेहतरीन ऑफर्स आएंगे अच्छे ब्रांड्स की तरफ से। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे परवेज आलम खान ने, बोलते हैं कृपया ध्यान दें भ्राताश्री। चलो भैया ध्यान दे दिया है हमने। पर्सनल क्वेश्चंस, अच्छा जी, क्या india में घर अभी भी है या बेच दिया? नहीं भाई, india में घर भी है, india में ज़मीन भी है, india में फार्म हाउस भी है, india में पहाड़ भी है, india में बहुत कुछ है भाई, कुछ नहीं बेचा है अभी फिलहाल। फिर बोलते हैं कि आपने बियर्ड क्यों हटा दी, भल्लाल देव ही अच्छे थे। बियर्ड तो है भाई, अभी बियर्ड कहाँ हटाई है, हाँ थोड़ी छोटी करी है अभी, लेकिन अच्छा भल्लाल देव <laughs> क्या क्या नाम रखा है। बोलते हैं आप हमेशा हाथ में एक ही कड़ा क्यों पहनते हो? यार एक ना ठीक है, मतलब दो से ज़्यादा भारी हो जाएगा, और ये एक इन इटसेल्फ अपने आप में आई थिंक कुछ 300-400 ग्राम के आसपास का ये एक कड़ा है, तो अगर दो हो जाएंगे तो फिर वो मतलब ढाई किलो के हाथ में से एक किलो का तो कड़ा ही हो जाएगा, तो वो गलत है ना। और लव यू 3000, तो लव यू टू 3000। अगला सवाल पूछा है नितिन ने, नितिन बोलते हैं कि कल के लकड़ी के डब्बे की Unboxing वीडियो कब मिलेगी? हम्म, परसों, परसों कर देते हैं अनबॉक्स शाम को, डन, वेट करना, शाम को आएगी वीडियो। <laughs> फिर बोलते हैं आईफोन 11 का Giveaway रिजल्ट निकाल दो, डिलीवरी बाद में कर देना, और फ्लाइट ट्रैवलिंग को कितना मिस कर रहे हो, लव यू भैया। लव यू नितिन यार, फ्लाइट्स को तो मिस कर रहा हूँ। बेसिकली फ्लाइट्स नहीं यार, इन जनरल मतलब ना ट्रैवलिंग कभी कभी ऐसा होता है कि देखो मतलब जब आपको किसी चीज़ के लिए रोका जाता है या जब किसी चीज़ का ऑप्शन नहीं होता है ना, तब आपको ज़्यादा क्रेविंग होती है। मतलब कोई अगर आपको बोले कि यार घर के पीछे उस तरफ मत जाना, वहाँ पे मतलब आपके लिए सेफ नहीं है, तो आपके बार बार मन में इच्छा होगी कि यार नहीं मैं वहाँ पे जाके देखता हूँ वहाँ पे क्या है। और अगर आपको कोई बोले ही ना तो हो सकता है आपको कभी भी उस तरफ जाने का मतलब मन में भी ना आए। तो अभी क्योंकि ऐसा हो गया है कि यार ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस हैं, फ्लाइट्स नॉर्मली ऑपरेट नहीं कर रही हैं, जहाँ पे हम जाना चाहें वहाँ पे हम नॉर्मली नहीं जा सकते हैं, तो ज़्यादा कुलबुलाहट होती है कि नहीं भाई अभी तो जाएँ जाएँ जाएँ। और हो सकता है नॉर्मली शायद क्या पता कभी जाने का मन भी ना करता। तो अभी वो जो पूरा साइकोलॉजिकल गेम चल रहा है उसके चलते हाँ मन तो करता है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं भाई, अभी जो है वो हम सबकी सेफ्टी के लिए है, तो बस इंतजार कर रहे हैं कि जैसे फ्लाइट शुरू हो तब दोबारा ट्रैवलिंग होगी। जहां तक बात है आईफोन 11 के Giveaway रिजल्ट्स की, तो भाई रिजल्ट्स तो आएंगे यार, लेकिन उस पर टारगेट अभी तक पूरा हुआ नहीं है। तो मैं कोशिश करता हूँ उस वीडियो को थोड़ा सा और रिवाइव करने की और उसका देखते हैं एक्जैक्टली, बिकॉज एनीवेज अभी तो कोई टेंशन नहीं है इस बार, क्योंकि आईफोन 12 का भी लॉन्च थोड़ा सा डिलेड है लगता है, अवेलेबिलिटी और डिलेड होगी, तो उससे तो पहले पहले अपन कुछ ना कुछ अरेंजमेंट कर ही लेंगे। फिर अगला सवाल पूछा है धर्मेंद्र ने, बोलते हैं कि love from Ghazipur, guruji under ten K में टेक्नो स्पार्क पावर 2 या फिर रेडमी 8। भाई रेडमी 8 भी क्यों लेते हो, टेक्नो स्पार्क पावर 2 भी क्यों लेते हो? दूर से हाथ जोड़ता हूँ टेक्नो और इन्फिनिक्स और इस जैसे कि मतलब पता नहीं यार कैसे Unboxing वीडियो बना बना के कर देते हैं सारा काम। मैं तो इनको मतलब देखूं भी ना फोन्स को। बट एनीवेज रेडमी 9, अगर आपको रेडमी 8 का इंटरेस्ट है तो रेडमी 9 लो ना यार। आई थिंक रेडमी 9 जो है वो 10,000 के अंदर काफ़ी अच्छा फ़ोन है, और at least specs point of view से। बाकी वो एड वैड का तो भूल जाओ सीन रेडमी का, लेकिन अगर आप एनीवेज रेडमी 8 को कंसिडर कर रहे हो तो better take Redmi 9 prime, वो आई थिंक 10,000 में आपको एक बेहतर वैल्यू देगा। अगला सवाल है यहाँ पे कमलेश का, बोलते हैं Moto G9 unboxing कब? तो चलो मेरे को लगता है कि आज इस वीडियो में अपन अभी Sunday Tech Masala थोड़ा सा Unboxing masala घुसाए हैं। तो यहाँ पे ये है मेरे पास में Moto G9 का बॉक्स, और टिपिकल मोटोरोला स्टाइलिंग में यहाँ पे पीछे कुछ मेन स्पेक्स मेंशन्ड हैं, जहाँ पे है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और four G B RAM, sixty four G B storage, Snapdragon six sixty two octa core processor, और यहाँ पे हमारे पास में है ट्वेंटी वाट्स की फास्ट चार्जिंग का सीन। इसकी तीन तीन सील्स ब्रेक करते हैं, एक इधर से, एक इधर से और एक इधर से। तो ये हमने इसकी तीनों सील्स ब्रेक कर दी, और जैसे ही हमने बॉक्स खोला तो सबसे पहले है मोटोरोला का Moto G9, प्लास्टिक का कवर इसके ऊपर लगा हुआ है, बेसिकली वो रबर वाला सॉफ्ट सिलिकॉन नरम नरम वाला कवर लगा हुआ है ऑलरेडी, और सामने है स्टिकर कुछ डिटेल्स के साथ में। इसके अलावा बॉक्स में हमारे पास में क्या है, तो हमारे पास में है कुछ क्विक स्टार्ट गाइड, बोले तो त्वरित आरंभ गाइड को क्या बोलेंगे, मतलब समझ रहे हो ना, जल्दी जल्दी शुरुआत कर सकते हो यहाँ से पढ़ के। इसके अलावा हमारे पास में है एक सिम ट्रे टूल, काफ़ी काम की चीज़ है फ़ोन के लिए और दोस्तों को चुभाने के लिए। फाइनली हमारे पास में है ये एक 20 लिखा है यहाँ पे, हाँ, तो ये एक 20 वॉट्स का चार्जर है बैटरी को तेज़ी से रिचार्ज करने के लिए। और इसके अलावा फिर हमारे पास में है यहाँ पे ये एक USB to USB C cable. तो ये तो बात हो गई है बॉक्स कंटेंट्स की। एक बार हम जल्दी से अगर हम बात कर लें सीधा फ़ोन के बारे में, बॉक्स को साइड करते हुए, तो छुप गया ना लैपटॉप के पीछे, क्या बात है, लैपटॉप के पीछे क्या है, लैपटॉप के पीछे Moto G9 का बॉक्स है। तो यहाँ पे अगर हम इसको निकालें इस कवर से बाहर तो कुछ ऐसा है ये फ़ोन। क्या बात है यार, काफ़ी ब्राइट कलर लग रहा है ना, एकदम ऐसे चम चमकता हुआ ब्लू लग रहा है ये वाला। और यहाँ पे एक ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 48 मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा, फिर 2 मेगापिक्सल्स का कैमरा मैक्रो और 2 मेगापिक्सल्स का कैमरा डेप्थ के लिए। और यहाँ पे अगर हम हटाएं इसको सामने से तो कुछ ऐसा है ये फ़ोन। इसको अगर ऑन करेंगे तो आएगा हेलो मोटो, आया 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 मोटोरोला आया। तो ये दोस्तों फ़ोन Moto G9, जहाँ पे स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर है, 5000 एमएच की बैटरी, 20 वाट्स की चार्जिंग के साथ में, और ट्रिपल रियर कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है और रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है मोटोरोला की, जहाँ पे ब्रांडिंग है वहाँ पे आया हेलो मोटो आया। और इसको एक बार मैं जल्दी से सेटअप कर लेता हूँ। तो यहाँ पे है हमारे पास में एक 6.5 इंचेस का एच डी प्लस डिस्प्ले सामने की तरफ। और अगर आपसे बात करता हूँ तो मतलब सबसे खास बात ना मोटोरोला के फ़ोन की वो ये कि स्टॉक एंड्रॉइड हमको मिलता है। तो यार ये एक अच्छी बात है, मतलब कोई भी वो झंझट वाली ऐप्स हैं ही नहीं, हमको मोटो एक्शन मिल जाएंगे जहाँ पे आप चॉप चॉप से फ्लैश लाइट को ऑन कर लो, ट्विस्ट से आप कैमरा को ऑन कर लो, वो एक अच्छी बात है। और साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये इसकी प्राइस है, ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, और आई थिंक सेल इसकी इकतीस तारीख से स्टार्ट होने वाली है। तो ये है कहानी इसी Moto G9 की। आई होप कि आपको एक क्विक Unboxing पसंद आई होगी। मेरे को लगा चलो यार कर ही देते हैं, मतलब आपको शायद इस वीडियो में मजा आ जाए। और ऐसे में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है तो लंबा साथ निभाएगा फ़ोन आपका, जहाँ पे है Qualcomm Snapdragon 662 octa core processor. चलो हाँ, मज़ा आया ना। <laughs> बात करते हैं यहाँ पे अगले सवाल की। तो अगला सवाल पूछा है विक्रम चौधरी ने, बोलते हैं guruji हर रोज नया नया फोन आ रहा है और कंपनी एक ही फोन के कपड़े बदल बदल कर फोन को बार बार लाना उसी को जरूरी है क्या? नहीं, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, लेकिन क्या करें भाई, यही चल रहा है मार्केट में mostly. Same phone same specs, थोड़े बहुत कपड़े बदले, थोड़े बहुत पॉलिश किया, थोड़ा बहुत हेयर कट करवाया, मतलब थोड़ा बहुत जो है फ़ोन को नया नया बनाया और उसके बाद में लॉन्च कर दिया अलग नाम से। पता नहीं मतलब क्या चल रहा है, लेकिन हार्श रियलिटी अभी आजकल थोड़ी सी यही हो गई है स्मार्टफोन मार्केट की। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे रावण ने, बोलते हैं guruji आप इतने कंसिस्टेंसी कैसे मेंटेन रखते हो, थोड़ी हमें भी टिप्स दो ना, मैं अपने फोकस से डिस्ट्रैक्ट हो जाता हूँ। तो सर सख्ती बनाए रखो, बिल्कुल भी मत पिघलो और ऐसे में अपना पूरा ध्यान जो है वो एक जगह पे केंद्रित कर लो, उसके बाद में वहां से बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट मत हो और मतलब बिल्कुल अपने गोल्स की तरफ सोचते रहो और सोचो कि वो आपको क्या फ़ायदा देंगे, आपको क्यों चाहिए वो लाइफ में, अंदर के आग जला लो और पूरी मोटिवेशन के साथ में काम में लग जाओ। मतलब इन शॉर्ट सख्ती बहुत ज़रूरी है। <laughs> अगला सवाल पूछा है यहाँ पे मीत जोशी ने, बोलते हैं कि भाई कई बरसों से Gaurav Chaudhary चैनल सुना सुना लगता है, कुछ व्लॉग हो जाए। आ, मीत भाई, मैं उसका पासवर्ड भूल गया हूँ यार। <laughs> Gaurav Chaudhary चैनल का पासवर्ड भूल गया हूँ, तो उसमें लॉगिन नहीं कर पा रहा ना, मतलब वीडियो पोस्ट करने के लिए। तो जैसे ही पासवर्ड याद आएगा वैसे ही उसके अंदर अपन लॉगिन कर लेंगे और वैसे ही आपको वीडियो देखने को जरूर मिलेगा। अगला सवाल है यहाँ पे प्रतीक गोस्वामी का, बोलते हैं guruji बेसिकली हमें चार्ज कैसे करना चाहिए अपने डिवाइस को, जीरो टू हंड्रेड परसेंट या फिर जैसे टाइम मिले वैसे? Lots of love from Gujarat. Prateek भाई आजकल ना देखो स्मार्टफोन्स की जो बैटरीज हैं वो मतलब मोर और लेस ऑलरेडी काफ़ी स्मार्ट हैं यार, स्मार्टफोन्स भी काफ़ी स्मार्ट हैं, मतलब तभी तो स्मार्टफोन्स बोलते हैं। तो मतलब मैं देखो खुद ना कभी अपने फ़ोन को देखता नहीं हूँ कि बैटरी कितनी है। वैसे इसकी बैटरी अभी उन्नीस परसेंट है, अब मैं इसको चार्ज में लगा दूंगा, हो सकता है दस मिनट के लिए लगाया बैटरी हो जाएगी मान लो तीस चालीस पचास परसेंट, तो निकाल लूंगा, फिर किसी और काम में लग गया, या हो सकता है पूरा फुल चार्ज कर लिया, या हो सकता है कभी रात में लगाया तो भैया सुबह जो है वो फुल चार्ज हो जाएगा। दूसरा फ़ोन फॉर एग्जाम्पल मेरा जो है, मैं कल रात को कुछ उसमें रात को youtube सुन रहा था और मेरे को नींद आ गई सुनते सुनते, तो उसमें रात भर youtube चलता चलता रहा, तो सुबह वो बिल्कुल जीरो हो गया, मैंने फिर चार्ज में लगाया। तो मतलब I don't think कि हमको इतना सोचना चाहिए, बिकॉज जितना हम फोन को यूज करते हैं यार, एवरेज दो साल ढाई साल तीन साल भी फॉर दैट मैटर, तो कैसे भी यूज करो बैटरी को, कभी भी कितना भी चार्ज करो, आपको कोई ऐसे इन जनरल दिक्कत नहीं आने वाली है। अगला सवाल पूछा है अभी युवराज सुनील ने, बोलते हैं कि हेलो गौरव भैया, मेरा सवाल ये है कि कल जिस बॉक्स की फोटो आपने डाली थी वो सामान ब्रॉन्ज कलर का है या फिर ग्रे, इतना तो आप बता ही सकते हैं ना। मेरा दूसरा सवाल ये है कि आपको क्या लगता है अगर एयरटेल डेटा की प्राइस बढ़ाती है तो क्या बाकी ऑपरेटर्स भी बढ़ाएंगे? Lots of love. Love to Yuvraj भाई। जहां तक बात है कलर की, तो यार कलर है ब्रॉन्ज, बिकॉज ब्रॉन्ज बहुत अच्छा है, तो हमारे पास में है मिस्टिक ब्रॉन्ज, बाकी आप खुद समझदार हो। आ, दूसरा सवाल ये कि यार एयरटेल डेटा की प्राइस अगर बढ़ाएगी ना तो डेफिनेटली अकेला एयरटेल नहीं बढ़ाएगा भाई, जियो भी बढ़ाएगा, फिर बाकी सब बढ़ाएंगे, बिकॉज एयरटेल अगर खुद बढ़ाएगा तो सबसे ज़्यादा नुकसान एयरटेल का ही है, सब लोग एयरटेल छोड़ छोड़ के चले जाएंगे। तो मतलब मार्केट में पूरा ही ट्रेंड चेंज होना चाहिए, तो मतलब फिर जियो भी बढ़ाएगा, फिर वोडाफोन भी बढ़ाएगा, फिर एयरटेल भी बढ़ाएगा, फिर सबके सब बढ़ाएंगे, तो कस्टमर्स के पास में ऑप्शन रहेंगे नहीं। अब वो भैया थक हार के जो उनको ऑप्शन मिलेंगे सामने रिचार्ज के, वो तो उनको रिचार्ज करवाना ही पड़ेगा। अगला सवाल है यहाँ पे करण का, ये बोलते हैं कि आपके पास youtube अवार्ड्स को लेके कितने अवार्ड्स हैं, कौन कौन से हैं और कहाँ के? Love from Ahmedabad, love you Guruji, love you too Karan. अपने पास में टीजी फैमिली में टोटल जो youtube प्ले बटन है, देखो एक तो है Technical Guruji का डायमंड बटन जो कि मिला था दस मिलियन पे, उसके बाद में है दो हैं हमारे पास में गोल्ड बटन, एक अपना टीजी के लिए और एक Gaurav Chaudhary के लिए, और दो हैं सिल्वर बटन, अगेन एक टीजी के लिए और एक Gaurav Chaudhary के लिए। तो मतलब टोटल अपने पास में हो गए हैं पांच, दो सिल्वर, दो गोल्ड और एक डायमंड। अभी उम्मीद करते हैं कि आपका प्यार बन जाए, मैं वीडियोस वगैरह पोस्ट कर दूं तो दूसरा वाला डायमंड भी आ जाए दूसरे चैनल के लिए। अगला सवाल है यहाँ पे गौरांश राज का, बोलते हैं रसोड़े में कौन था?
कुकर में चने थे और बाद में खाली कुकर गैस पे ऑन कर दिया था, इतना ही मालूम है मेरे को, तो इसके आगे कुछ नहीं मालूम भैया। राशि थी। <laughs> Congratulations in advance for 19 million family और वर्चुअल मीटअप का कोई प्लान बना है कि आपका? मैं पिछले दो साल से वेट कर रहा हूँ आपसे मिलने का, बात करने का। Love you into hundred, love you two into hundred Gauransh यार, कुछ ना कुछ तो प्लान करना पड़ेगा आपसे बात करने के लिए, और इनफैक्ट आप सभी से बात करने के लिए, बिकॉज मेरी इच्छा बहुत रहती है कि मैं आप सभी से बात कर पाऊँ। तो लेट्स सी कि ये इच्छा आखिर कब पूरी होती है। अगला सवाल है यहाँ पे मनीष धराइया का, बोलते हैं Dubai दर्शन पार्ट टू वीडियो कब देखने को मिलेगी? नोकिया 5.3 के बारे में आपका ऑनेस्ट विचार, क्या Unboxing वीडियो आएगी? Eagerly waiting for Z Fold two unboxing video. यार मैं भी वेट कर रहा हूँ Z Fold 2 की Unboxing वीडियो का, बहुत जल्दी बस आप तक लेके आ जाऊँ। जहां तक बात है नोकिया 5.3 की Unboxing की, तो Unboxing चाहिए क्या? चाहिए तो बताओ, जल्दी लेके आते हैं Unboxing आपके लिए नोकिया 5.3 की। फ़ोन मेरे ख्याल से बहुत अच्छा है यार, नोकिया के फ़ोन्स डेफिनेटली थोड़ा सा हायर साइड पे रहते हैं प्राइस को अगर हम देखेंगे, लेकिन अभी ऐसे में फ़ोन जो आपको एंड्रॉइड अपडेट्स देते हैं, जो एकदम क्लीन इंटरफेस देते हैं, नोकिया का ब्रांड नेम भी है, तो वो सब चीज़ों भी ध्यान में रखनी पड़ती है। मतलब कंसिडरिंग वो सब, आई थिंक कि 5.3 एक डिसेंट वैल्यू है, एकदम बेस्ट नहीं बोलूँगा उस प्राइस के हिसाब से, लेकिन एकदम ऐसा खराब भी नहीं है यार, मतलब इट्स अ गुड फोन। अगर आपको क्लीन एंड्रॉइड चाहिए और लंबे समय तक अपडेट्स चाहिए तो डेफिनेटली वो फ़ोन एक बहुत अच्छी वैल्यू प्रोवाइड करता है। और Dubai का कुछ व्लॉग व्लॉग भी जल्दी ही प्लान करते हैं। अगला सवाल है यहाँ पे पोको फैन संदीप पाटिल का, बोलते हैं पोको एफ टू कब लॉन्च होगा? पता नहीं भाई पोको एफ टू कब लॉन्च होगा। मतलब एक तो ना ब्रांड्स ने नेमिंग स्कीम का ऐसा चक्कर घुमा दिया है, Realme लॉन्च किए जा रहा है, Realme के बाद में मतलब सी इलेवन, फिर ट्वेल्व, फिर फिफ्टीन, फिर कुछ और, फिर Realme एक्स थ्री लेके आया था, अभी X seven, X seven pro की बात कर रहे हैं। पोको इधर अपने आप ही पोको एक्स टू, जबकि पोको एक्स वन वगैरह क्या है किसी को नहीं पता, फिर सीधा पोको एम टू प्रो, अब पोको एम टू एम वन वगैरह क्या था किसी को नहीं पता। तो अभी पता नहीं यार पोको एफ टू भी आएगा नहीं आएगा, कब आएगा कैसे आएगा, फिलहाल के लिए तो उसके बारे में हम खैर क्या ही बोलें। अगला सवाल है यहाँ पे अल्टीमेट tech का, ये बोलते हैं कि bro is OnePlus budget series coming? Yes bro, definitely it's coming, not just one phone, multiple phones actually OnePlus लेके आने वाला है बजट लाइनअप में। तो आपको हो सकता है दस बारह हज़ार का एक वन प्लस मिल जाए, हो सकता है आपको एक पंद्रह सोलह सत्रह हज़ार का वन प्लस मिल जाए, हो सकता है आपको एक बीस इक्कीस बाईस हज़ार का वन प्लस मिल जाए। तो मतलब बहुत सारे वन प्लस के फोन्स आने वाले हैं निकट भविष्य में। अब बस देखो कि वो कब आते हैं और किन स्पेक्स के साथ में। तो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सारा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज लेके आता रहता हूं। दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।